हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं हूं Abhishek. Welcome to shortcut information. बात है अठारह सौ छियासठ की। ऑस्ट्रेलिया में वर्षा वन के आसपास रहने वाले लोगों के मवेशियों जैसे गाय, बैल और घोड़े अचानक से मरने लगे और मौत भी कोई साधारण मौत नहीं बल्कि दर्दनाक मौत, इतनी दर्दनाक कि आपकी रूह कांप जाए। जब उन जानवरों की मौत की जांच पड़ताल हुई तब पता चला कि वे सभी एक ही राह से गुजर रहे थे और वह सभी एक ही पौधे के संपर्क में आए थे। उस पौधे का नाम Gympie gympie plant था, पर उस टाइम ज्यादा टेक्नोलॉजी ना होने के कारण इस पौधे पर ज्यादा research नहीं हो सका और ये ज्यादा फेमस भी नहीं हुआ। फिर वर्ल्ड वार टू के दौरान कई अफसर और सैनिक इस पौधे के संपर्क में आए और उसके बाद दर्द के कारण या तो उन्होंने खुद को गोली मार ली या फिर दर्द के मारे मर गए। इसके बाद इस पौधे को suicide plant भी कहा जाने लगा। इसके बाद दो हज़ार नौ में बोटेनिस्ट मरीना हर्ले ऑस्ट्रेलिया के जंगलों में शोध करने पहुंची। बोटेनिस्ट मरीना हर्ले ने प्रोटेक्टिव सूट पहना हुआ था, फिर भी वो इस पौधे के संपर्क में आई। उसके आधे घंटे के बाद ही उनको दर्द होना शुरू हुआ। फिर उनको हॉस्पिटल ले जाया गया, जहां उनका इलाज कुछ महीने चला। फिर भी उनको दर्द से छुटकारा पाने में दो साल लग गए। इस पौधे की पत्तियों में छोटे छोटे कांटे होते हैं जो एक बार शरीर में गड़ जाए फिर इसके अंदर मौजूद न्यूरोटॉक्सिन हमारे शरीर में पहुंचता है और इस न्यूरोटॉक्सिन में पाए जाने वाले प्रोटीन जिसे मोरोइडिन कहते हैं वो पेन को बढ़ाने लगता है। पर वो कहते हैं ना, हर बाप का एक बाप होता है, तो इस जहरीले पौधे को भी खाने वाला एक जानवर है जिसका नाम पेडेमेलॉन है। उसने अपने शरीर में ऐसी इम्यूनिटी डेवलप कर ली है जिससे इसको पेन नहीं होता। तो ऐसे और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए इस वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर कीजिए।